कि दोस्तों आप सबको विकास अगेटम पर स्वागत करता हूं आज हम लोग जो गवर्नर जनरल सीरीज का जो नेक्स्ट पार्ट है उसके वारे में डिस्केशन करेंगे जैसा कि आपको पता होगा लॉर्ड एलेन बॉर्ड लॉर्ड एलेन बॉर्ड जो आये थे 1842 में बस दो तो साल रुके थे 24 तक इनके टाइम पर क्या-क्या चीज़ में ज्यादा कुछ नहीं हुआ है फिर भी कोश्चिन आ सकता है तो आपको याद रखना होगा पहला चीज आप याद रखे जो आफगान हुआ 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 था इस्टिना कंपनी और अफगानिस्तान के बीच में जिसमें बुरी तरह से इस्टिना कंपनी का हार हो गया जवद्दर्स तो वह हार गये और अफगान वाले जीत गये एक बड़ा डिजास्टर था अंग्रेजों के लिए ये 1836 से शुरू हुआ था अफगान वार और पर्टिटिव में स्वाथ हो गया जैसे कि आप जानते है अफगान वार में हुआ क्या था इस्टिना कंपनी चाहता था जो अफगान है ना अफगान एंपैर उसको एक बफर स्टेट बना दिया जाए रोस्या और बेटीस एंपैर के पीच बड़ा स्टेट इस्टिना कंपनी वाले हार तो चलिए ये बात हो अब दूसरा चीज डिस्कुशन करेंगे एलेम के टाइम पर क्या हुआ स्लेवेरी जो होता है ना वह खातम होगा स्लेवेरी एबोलिस्ट डियूरिंग एलेम ये चीज आपको ध्यान रख और एक चीज है एक यूथ हुआ था गवालेयरत के साथ मतलब गवालेयरत में जो तक है सीन्द्ध संद्धा इचा आज के जैंगा संद्ध्य हो तो क्या ऑब सिंध्या के साथ यूद्ध हुआ और अंग्रेश तो जीट जाहें जया वर यहाँ करते टीटी साहिट हुआ इसको कहते हैं दिद्ध याहिए जाने इसके टाइम पे इनके टाइम पे 11 पोरोग टाइम और कौन अटाइक था चार्स नेपिर और अटाइक आने के बाद इस इतने कमपनी जीत गया और चार्स नेपिर को पुरस्कार या आवर्ड मिला इनको फॉर्स्ट गवर्णर बना दिया गया कि हांपे से प्रोगिंश का पहला गवर्णर किसको बना दिया चार्स नेपिर ठीक इतना सबस्ट चीज है और कुछ नहीं मैं समझता हूं यह चीज आपको क्लियर हो गया हो विश्या अपिल लानिक ठांकियो बेरी मुच्छ